अरे रेडी हो गया ये भाई, फोर लेन ऊपर वाला रेडी हो गया। ये देखो मेरे को लग रहा था सपोर्टिंग वायर, फिर इसमें एक तार लपेटा जाएगा और फिर ऊपर के साइड डाला जाएगा। तो ये मैं भी सपोर्टिंग है क्योंकि हम लोग का गांव में भी लगा है ना, तो सपोर्टिंग वायर ऐसा ही था, एकदम प्रॉपर तरीके से सही कर दिया जाएगा। बट अभी तो थोड़ा बहुत नीचे का रोड ख़राब है, फ्लाईओवर के ऊपर का पता नहीं ये वाला चालू है या फिर नहीं है, मैंने उतना गौर नहीं करा है। डेंटल कॉलेज है जो कि इधर nalanda जिला में सबसे बड़ा डेंटल कॉलेज यही है। भाई देख रहे हो पीछे के साइड से यार क्या ही भयानक लग रहा है। टोल टैक्स अभी चालू नहीं करा जो इतना भयानक लग रहा है, चालू कर देगा ना तब तो और काफ़ी खतरनाक वाला लगेगा। यहाँ पे कुछ कारण बस वो चीज़ रोक दिया गया क्योंकि यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा चोरी होती थी भाई, मतलब कोई भी सामान लाओ ना सरकारी सा तो इधर से रातों रात ही गायब हो जाए, तो यहाँ पे आके रखाती, उसके बाद सारे जगह डिस्ट्रीब्यूट होता। लेकिन यहाँ के लोग कुछ ऐसे होते हैं ना जो मतलब माल आया रात में पता चला, सुबह मतलब शाम तक आया सुबह तक आया, रात में पता चला, रात में सुबह होके देखो तो माल गायब, बहुत सारा माल गायब। इसी का अपन लोग चलते चलते ना थक जाएंगे, इतना बड़ा स्टेशन है, क्योंकि ऊपर आते आते अपन लोग जब थक गए तो सोचो पूरा स्टेशन जाते जाते कितना अपन लोग थक जाएंगे। जय श्री राम गाइस, कैसे हो आप लोग? I hope आप लोग बढ़िया होगे, मस्त होगे, स्वस्थ होगे और हमारे वीडियो देख रहे होगे। सो गाइस अभी अपन लोग निकले हैं बेना की ओर, क्योंकि आज अपन लोग बेना जाएंगे और फिर बेना का वीडियो दिखाएंगे आप लोग को। सो अभी अपन लोग बाइक पे हैं और फिर अभी अपन लोग जल्दी से निकलते हैं क्योंकि सुबह का टाइम है, धूप थोड़ा बहुत अभी स्टार्टिंग है, लाइक थोड़ा बहुत ठंडा भी लग रहा है, गर्मी भी लग रहा है, दोनों मिल के चल रहा है, तो इसी कारण से सवेरे ही जाए गाइस और फिर डायरेक्ट मिलते हैं बेना में। और फिर इधर का फसल काफ़ी सारा कटाई हो चुकी है और फिर अपना टूर्नामेंट में भी शायद नेक्स्ट मंथ में स्टार्ट होने वाली है, तो मैं आपको उसका ग्राउंड दिखाता हूँ टूर्नामेंट कहाँ पे स्टार्ट होगी। सो भाई वो देखो वहाँ पे पिछला बार टूर्नामेंट हुआ था, वो दिख रहा है ये खाली खेत है ना, इसके आगे वाला में टूर्नामेंट हुआ था और इस बार भी फिर से होने वाली है मई इसी मंथ में, शायद जून में स्टार्ट होगी। तो अभी देखते हैं ना, शायद इस बार भी ये कप हम भी लेके जाए ऐसा आशा करेंगे, बट देखते हैं क्या होता है टूर्नामेंट में, अपन लोग कप ले पाते हैं या फिर नहीं ले पाते हैं, तो टूर्नामेंट स्टार्ट होगी तभी बता सकते हैं भाई। जल्दी से यहाँ से सूर्य भगवान को देखो भाई, मतलब अभी उतना गर्मी नहीं है, आ, सात बजने को है, साढ़े छः हो चुका है। तो टाटा मोटर्स, पीछे बुद्धा टोयोटा है और सामने अरे रेडी हो गया ये भाई, फोर लेन ऊपर वाला रेडी हो गया। ये देखो मेरे को लग रहा था अभी रेडी नहीं हुआ, ये सामने वाला ब्रिज है ना फ्लाईओवर, ये रेडी है। चल ऊपर से चल भाई आज देखते हैं इसका, नहीं तो छोड़ो नेक्स्ट टाइम आपको गाइस इसका स्पेशल वीडियो ला के दिखाएंगे, क्योंकि अभी नीचे से अपने को काम है, पेट्रोल भी लेनी है इसी कारण से। तो एक अब लोग मस्त वाला बिहार शरीफ टू क्या बोलते हैं ना हरनौत का स्पेशल एक वीडियो लाएंगे फोर लेन वाली। चलिए भाई तेल अपन लोग ले लिए ये पेट्रोल पंप से, और फिर आगे आ रहे हैं देखो इधर भी ककड़ी का खेत है प्लस बोड़ा का और भिंडी ये सब का खेत है, और फिर ये भुट्टा वाला है। और आगे देखो ना तो यहाँ पे चेकिंग काफ़ी भयानक वाला होता है, बट इस टाइम तो मेरे ऐसा ख्याल से पुलिस नहीं होंगे, और होंगे भी तो कोई दिक्कत नहीं यार, क्योंकि अपन लोग हेलमेट सारा कुछ रूल को फॉलो करके ही जा रहा है, तो कोई अपने को प्रॉब्लम होने वाली में से। सो फाइनली भाई हाँ फोर लेन देख रहा हूँ कितना ही मस्त वाला लग रहा है। मेरे को तो पता नहीं था कि भाई फोर लेन इतना जल्दी मतलब चालू हो जाएगा, बट चालू हो चुका है। और फिर अभी और भी कुछ कामें चल रही है साइड साइड में। तो ये वाली वीडियो ना जो फोर लेन चालू हुई है ना, इसका एक अपन लोग सोच रहे ना स्पेशल वीडियो लाएँ। तो आप लोगों को वो वाली स्पेशल वीडियो चाहिए या फिर नहीं चाहिए, प्लीज़ कमेंट करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। तो अपन लोग संडे राइड पे ना स्पेशल वाली वो वीडियो लाएंगे, तो प्लीज़ कमेंट करना बिल्कुल मत भूलना। और अभी तो फ़िलहाल मज़े वाले अपन लोग मज़े से एकदम ठंडे ठंडे मौसम में आगे की ओर जा रहे हैं। तो बस आप लोग भी इंजॉय करना ब्लॉग को गाइज, और कैसा लगेगा ब्लॉग वो भी आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना। तो अभी अपन लोग देख सकते हो कैसे जा रहा है। फिर साइड साइड में ना एक वायर बिछाया जा रहा है, ये किस चीज़ का वायर है मेरे को पता नहीं। देखो वायर है, ये किस चीज़ का वायर जा रहा है, शायद ये ऊपर जो लाइन वाला है ना, ये दिख रहा है लाइन वाला पोल, ये वाली पोल में शायद जाएगी। अर्थिंग होगा मे बी, मेरे ऐसा ख्याल से सपोर्टिंग वायर वो जिसको बोलते हैं ना वही होगी मे बी सपोर्टिंग वायर। फिर इसमें एक तार लपेटा जाएगा और फिर ऊपर के साइड डाला जाएगा। तो ये मे बी सपोर्टिंग है, क्योंकि हम लोग का गाँव में भी लगा है ना, तो सपोर्टिंग वायर ऐसा ही था। और फिर ये कवड़ खाना भाई, मतलब फोर व्हीलर जो भी बस ट्रक सारा कुछ का कवड़ा इधर, ये देखो। तो भाई नीचे देखो यार, ब्रिज के नीचे फ्लाईओवर है ना, उसका नीचे का सीन देखो यार, क्या ही मस्त वाला लग रहा है भाई। दोनों साइड का व्यू, उधर का भी जैसा इधर का व्यू है ना, सेम उधर भी वैसा ही है। देखो कहीं कहीं गड्ढा रह जा रहा है, बट यार जो फ्लाईओवर के नीचे का सीन होता है ना काफ़ी तगड़ा होता है। ये इधर मच्छी है और ये इधर वेजिटेबल ये सब बिक रहा है। और भी देखो यार, मतलब सुबह सुबह ना मौसम इतना मस्त होता है ना कि देखने में काफ़ी एकदम मज़ा लगता है। और फिर शायद देखो इधर भी थोड़ा टूटा फूटा सा रोड है, ये भी बन जाएगा पूरा अच्छे तरीके से बन जाएगा जब सारा रोड कंप्लीट हो जाएगा ना, तो मैं भी शायद सारा कुछ एकदम प्रॉपर तरीके से सही कर दिया जाएगा। बट अभी तो थोड़ा बहुत नीचे का रोड ख़राब है, फ्लाईओवर के ऊपर का पता नहीं ये वाला चालू है या फिर नहीं है, मैंने उतना गौर नहीं करा है। बट जो संडे राइड वाली वीडियो आएगी ना, उस पर अपन लोग सारा कुछ कवर कर देंगे, जो भी छूट रहा है ना सारा कुछ कवर करके आपको दिखाएंगे। बट नीचे वाला अपन लोग पहले आज ही दिखा देते बेना थाना। तो वेना अपन लोग पहुंच गए। wena railway station का किधर से जाने का रास्ता है ये अपने को किसी से पूछनी है पहले। इधर से जाने का रास्ता नहीं है, इधर से शायद दुलचनपुर ये सब की तरफ चला जाता है और फिर इधर नूरसराय की तरफ जाता है मे बी, क्योंकि मैंने एक बार गया था बट मेरे को उतना याद नहीं है, बहुत पहले गए थे अपन लोग। और ये सामने के साइड से बेना का railway station है। और फिर ये शायद डेंटल कॉलेज है, है ना, ये डेंटल कॉलेज है ना, ये बेना का डेंटल कॉलेज है जो कि इधर nalanda जिला में सबसे बड़ा डेंटल कॉलेज यही है। nalanda बोल सकते हैं या फिर patna भी बोल सकते हैं, क्योंकि patna में एक डेंटल कॉलेज है ना, वो इतना बड़ा नहीं है यार, इतना बड़ा ये है ना, न्यू बनी है ना, इतना बड़ा नहीं है, बट ये वाली सबसे बड़ा वाला है। जैसा पी एम सी एच है ना सरकारी, वैसे ये डेंटल कॉलेज है। अंदर बहुत ही खतरनाक वाला है, लंबा सा बहुत बड़ा सा है कॉलेज। और फिर इधर का देखो भाई माहौल, ये देखो इधर नर्सरी था यार, मेरे को वही बोल रहा था ना, ये देखो इधर नर्सरी था बट हटा दिया गया। मैं भी पहले नर्सरी था इधर ही, मैं बोल रहा था ना नर्सरी इधर मैंने कहीं देखा है, बट इधर था नर्सरी। सॉरी भाई, हाँ मेरे को लगा था पीछे वाला, लेकिन पीछे वाला नहीं, ये देखो ये नर्सरी है। देख रहे हो नर्सरी कितना बड़ा है, क्योंकि नर्सरी तो ऐसे यार बंद होना नहीं चाहिए था, मेरे को लग रहा था, बट मेरे से गलती हो गई, माफ़ कर दियो मेरे को, वो नर्सरी नहीं था। ये देखो नर्सरी कुछ ऐसा होता है। मैं भी सोच रहा हूँ इन फ्यूचर में भी शायद ऐसा कुछ नर्सरी खोलने का सोचूं, बट बहुत ज़्यादा इसमें ज़मीन लगती है, प्लस बहुत मेहनत है भाई, बहुत ही ज़्यादा, जो कि जिसके बारे में मेरे पास नॉलेज है नहीं, बट नॉलेज नहीं है तो नॉलेज तो गेन करना पड़ेगा ना। और फिर ये देखो नर्सरी में पानी कैसे जाती है ना, तो ये देखो स्पेशल सा एक गड्ढा खदा जाता है तालाब की तरह, उसे पानी भर के रखो, क्योंकि ऐसा होता है ना प्लांट में पानी वानी डालना पड़ता है, तो किसी और पे डिपेंडेंट क्यों रहना, खुद से ही एक तालाब ले लो। और सो भाई ये देखो यार, मतलब काफ़ी धांसू वाला टोल टैक्स बन चुका है। देख रहे हो चौड़ाई, देख रहे हो कितना बड़ा है। मेरे ख्याल से पूरा bihar में ना सबसे बड़ा टोल टैक्स यही है, सबसे बड़ा पूरा bihar का टोल टैक्स यही है भाई। इतना चौड़ा ना भाई रास्ता देखो ना यार, इधर भाई इतना चौड़ा ना, उधर ये मतलब इतना धांसू लग रहा है ना भाई। देखो उधर से एकदम इधर लास्ट तक, अभी टोल टैक्स चालू चालू नहीं हुआ है, इसी कारण से साइड से अपन लोग जा रहा है। और वैसे भी टू व्हीलर का टोल टैक्स में लगता नहीं है, टू व्हीलर और फिर ऑटो ये सब का। तो अपन लोग देखो टोल टैक्स चालू नहीं है तो अपन लोग इधर से ही जा रहे हैं मस्त वाला यार, मतलब काफ़ी भयानक लग रहा है टोल टैक्स अपना। भाई देख रहे हो पीछे के साइड से यार, क्या ही भयानक लग रहा है टोल टैक्स। अभी चालू नहीं करा जो इतना भयानक लग रहा है, चालू कर देगा ना तब तो और काफ़ी खतरनाक वाला लगेगा। और ये देखो इधर से भी बंद किया हुआ है, आगे एक जे सी बी था। और फिर इधर देखो चौड़ाई रोड का भाई, मतलब यहाँ पे तो भाई बवाल है यार, कुछ भी बोलो यार। मेरे को मेरे को पता नहीं था इतना भयानक टोल टैक्स अपना बन जाएगा इधर के साइड, बट इतना भयानक बन चुका है यार, जो मतलब सोच नहीं हो ना वो बनाने का मतलब लोग सोच लेते हैं इंजीनियर लोग। तो सोचो जितना सोच हम लोग का खत्म होता है ना, वहाँ से उन लोग का स्टार्ट होता है सोचने का तरीका भाई इंजीनियर लोग का। फाइनली भाई wena railway station का रोड में आ चुके हैं। पीछे के साइड देखो ना तो ये हाईवे था, और हाईवे से इधर अपन लोग सामने की साइड जा रहे हैं भाई बेना के तरफ। मैं मतलब इतना दूर आना पड़ा ना, अपने को पता नहीं था, फर्स्ट टाइम आ रहा था ना railway station बेना का इस साइड से फोर लेन से। बाकी तो अपन लोग biharsharif से ही आते थे railway station से ही, तो कभी ज़रूरत नहीं पड़ा था। लेकिन भाई मतलब फर्स्ट टाइम बाई रोड आ रहे थे तो काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करना पड़ा अपने को। तो ये देखो भाई मौसम काफ़ी मस्त हो चुका है यार, ऐसा मौसम रहे ना फिर तो भाई मतलब घर जाने का ज़रूरत ही ना पड़े, इधर ही कहीं पे सो जाएं भाई। इतना मस्त वाला मौसम लग रहा है, हवा भी चल रहा है थोड़ा थोड़ा, प्लस धूप भी नहीं है। देखो दिख रहा है धूप भी ढका हुआ है, सूर्य भगवान ढके हुए हैं भाई बादल में, तो काफ़ी अच्छा लग रहा है। प्लस सारे लोग पढ़ने के लिए जा रहे हैं मैं भी, या फिर ट्यूशन करके घर भी जा रहे होंगे, ये भी हो सकता है, क्योंकि इधर के बारे में तो मेरे को कुछ पता है नहीं ना, तो अपन लोग पहले तो कुछ बता नहीं सकते हैं। बट हाँ भाई रोड काफ़ी मस्त है ये बता सकते हैं, क्योंकि अब तो अभी तो अपन लोग चल रहे हैं ना, तो रोड काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में। फाइनली भाई स्टेशन तो पहुंच गए। सामने की साइड देख रहा हूँ क्रॉसिंग दिख रहा है, ये वाली, ये बेना का क्रॉसिंग है। और फिर इधर railway station है। देखो कोई ट्रेन आ रही है मेरे से ख्याल से, कौन सा ट्रेन है पता नहीं है, कौन सा माल गाड़ी है भाई, मतलब इतने रफ्तार में ना, ये देखो भाई मतलब कितने रफ्तार में जा रही है ना मालगाड़ी, ये देखो इसको। तो भाई मालगाड़ी देखो बस लास्ट चली गई, तो इसी कारण से उधर स्टॉप किया होता, क्रॉसिंग है ना इसीलिए। और इधर सामने के साइड wena railway station भाई, मतलब देख के ही काफ़ी भयानक लग रहा है। बहुत छोटा था पहले भाई, सिर्फ और सिर्फ दो, एक ही प्लेटफॉर्म था, मैं भी मैं भी एक या फिर दो था, बट अभी ना इतना धांसू वाला बन चुका है ना, और भी आगे बहुत कुछ बनता है, स्टेशन बहुत ज़्यादा बड़ा बन जाता है। लेकिन यहाँ का कुछ कारण से गाइस मतलब ज़्यादा बड़ा नहीं करके इसको छोड़ के कहीं और बनाया गया। लाइक कुछ ऐसा यहाँ पे दुर्घटना हुआ था जो कि आपको मैं बताऊंगा इस वीडियो में, तो वीडियो में बने रहना। फाइनली भाई देखो स्टेशन आ चुके हैं बेना का, और फिर यहाँ से ऊपर चढ़ने वाला और फिर यहाँ से सामान ऊपर लेके जाने वाला। जैसा कि देख सकते हो अभी भी पेंट वेंट हो रहा है यहाँ का, डेंटिंग पेंटिंग जो भी हो। और इधर देखो एक ट्रेन है, ये मालगाड़ी है, और वो उधर भी एक ट्रेन है, वो भी मालगाड़ी है। और फिर उधर की साइड प्लेटफॉर्म, यहाँ पे इसका लास्ट होती है मालगाड़ी का। और इधर सामने की साइड देखो बहुत ही बड़ा है यार ये वाली, बट यहाँ पे कुछ कारण बस वो चीज़ रोक दिया गया, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा चोरी होती थी भाई। मतलब कोई भी सामान लाओ ना सरकारी सा, तो इधर से रातों रात ही गायब हो जाती थी। इसी कारण से यहाँ पे माल ज़्यादा नहीं उतरती है। पहले सीमेंट जो भी आती थी ना, सारा यहीं पे रोकने का काम यहाँ पे दिया गया था, लेकिन इतना चोरी होने के कारण ना बंद कर दिया गया सारा सामान लाना। बट मैं आपको ना फ्लाईओवर पे चढ़ के आपको सारा कुछ दिखाता हूँ, प्लेटफॉर्म जाता हूँ फ्लाईओवर पे चढ़ के। सो ये देखो अपना सीढ़ी से ऊपर जा रहा है मस्त वाला। ओ भाई साहब डोगी भी यहीं पे है, और ऊपर के साइड चढ़ते जाओ, देख रहे हो सीढ़ी कैसा है। और भाई मतलब ऊपर से देखने का नज़ारा काफ़ी अलग हो जाता है यहाँ पे बेना का। ये भाई अपन लोग स्पीड में ही चढ़ेंगे, हालांकि मेरे को लग रहा है ना कुछ इसका कुछ फॉल्ट मेरे को लग रहा है, क्योंकि लोग यहाँ से काफ़ी कम लोग चढ़ते हैं ऊपर। देख रहे हो भाई एरिया देखो कितना भयानक सा लग रहा है। देखो ये स्टेशन ना बहुत ही बड़ा थी यार, बहुत ही बड़ा, मतलब पहले बहुत ही छोटा थी, लेकिन इसको बहुत बड़ा बना दिया, बनाने वाला मतलब बनने वाला था, लेकिन कुछ कारण ऐसी होती है ना, जिसको बनने का होता है ना वहाँ का लोग ही उसको ख़त्म करवा देते हैं। तो वही सब स्टेशन के साथ हुआ। यहाँ पे सिर्फ माल लाने के लिए ही बोला गया था, मतलब जो भी माल कहीं भी इधर उधर जाती है ना तो यहाँ पे आके रखाती, उसके बाद सारे जगह डिस्ट्रीब्यूट होता है। लेकिन यहाँ के लोग कुछ ऐसे होते हैं ना जो मतलब माल आया रात में पता चला, सुबह मतलब शाम तक आया सुबह तक आया, रात में पता चला, रात में सुबह होके देखो तो माल गायब, बहुत सारा माल गायब। इसी कारण से अब बहुत ही कम यहाँ पे माल उतरती है। लाइक देख सकते हो सीमेंट की बोरी है ना, तो ये सीमेंट की बोरी उतर रही है, अभी भी उतरती है बट उतना नहीं उतरती जितना पहले यहाँ पे एस्टिमेट रखा गया था, उतना भी नहीं आती है। सामने की साइड देखो, मतलब बहुत ही लंबा प्लेटफॉर्म है ये। अभी भी ना nalanda जिला में सबसे ज़्यादा माल यहीं पे उतरती है। कोई भी स्टेशन हो तो जो भी कुछ भी माल आए ना तो यहीं पे उतरती है। इधर की साइड देखो मालगाड़ी यहाँ से यहाँ से क्रॉस क्रॉस होके ना वो देखो पटरी उधर मिलता है। सो यहाँ से सारा सामान खाली होता है और फिर प्लेटफॉर्म से सारा जो भी मालगाड़ी रहता है वो उधर चला जाता है। और फिर मेन जो पैसेंजर का होता है ना पटरी, वो देखो वो वाली है पैसेंजर वाला। बाकी ये सब सारा मालगाड़ी का ये पटरी है, एक दो मेनली मालगाड़ी का, और फिर वो तो उधर ऐसे ही पासिंग वाला रहता है, उतरने वाला जो भी आता है यही दो प्लेटफॉर्म पे आता है मालगाड़ी, और उधर पैसेंजर वाला। इधर से देखो, इधर भी काफ़ी भयानक ही लग रहा है यार। यहाँ से भी माल उतरने वाला बन रहा है, जो भी सामान आएगी वो नीचे की साइड स्लाइड होके जाएगी। गाड़ी से आती है, उसका एक गाड़ी आता है ना खींचने वाला, पुलिंग वाला, उसी से जाएगी। और फिर इधर देखो भाई, मतलब ये जो भी है ना ये प्लेटफॉर्म दिख रहा है पटरी, ये सिर्फ पैसेंजर ट्रेन आती है ना जो भी, मतलब सुपर फास्ट हो एक्सप्रेस हो, उसका ये लाइन है। ये दोनों ये दोनों लाइन उसी का है। बाकी उस तरफ जो भी ट्रेन नहीं रुकती है वो वाली उधर के साइड जाती है। देखो मालगाड़ी जैसे कि ये नहीं रुका, डायरेक्ट पास हो गया वो, और ये दो ट्रेन पैसेंजर ट्रेन है। और बाकी उधर तो भाई जो भी माल आती है वो वाली है। तो प्लेटफॉर्म मानो ना तो एक दो तीन चार पाँच, मतलब पाँच छः प्लेटफॉर्म बोल सकते हो, बट मेनली दो ही पैसेंजर वाली प्लेटफॉर्म है, ये ये दो सिर्फ। बाकी सारा जो भी मालगाड़ी ये सब आता है उसका है। भाई मतलब भयानक लग रहा है स्टेशन ये वाला, ये देखो यार, सो काफ़ी भयानक है। और फिर ये जो भी सामान ये सब वही इधर सारा कुछ बन रहा है। जैसा कि आप लोगों ने इस्लामपुर वाला भी स्टेशन देखा था ना, तो कैसा बन रहा था, और इधर तो बन भी चुका है, मतलब मान लो तो अस्सी परसेंट हो चुका है कंप्लीट, बाकी बाकी बचा हुआ कुछ और भी है तो वो भी कंप्लीट हो ही जाएगा। और फिर ये एक मालगाड़ी, इसमें क्या है पता नहीं, बट जो भी है मेरे से ख्याल से मिट्टी ही होगा रोड वाला। भाई अच्छा लग रहा है यार अपने को, भाई इतना विकसित होना चाहिए यार स्टेशन। अभी कोई एक ट्रेन आने वाली है, मे बी patna के साइड जाने वाली या फिर इधर उधर से आने वाली ट्रेन है, कोई एक है, बट आठ नौ बजे के आसपास वो आएगी मे बी। सरनजीवी patna की तरफ जाएगी, वो साढ़े आठ बजे rajgir से खुलती है, तो नौ दस बज जाएगी इधर आते आते, नौ बज जाएगी इसे। और उधर से आते आते मतलब एक और ट्रेन आती है ना राजगृह एक्सप्रेस, वो शायद वो भी इधर आते आते नौ बज ही जाएगा मेरे ऐसा ख्याल से। तो अभी बहुत टाइम है यार, अभी तो सात ही बजा है।
सो भाई स्टेशन काफ़ी बड़ा है, अपन लोग चलते चलते ना थक जाएंगे, इतना बड़ा स्टेशन है। क्योंकि ऊपर आते आते अपन लोग जब थक गए तो सोचो पूरा स्टेशन जाते जाते कितना अपन लोग थक जाएंगे। बट फिर भी यार मैं अभी आप लोगों को ना जिधर सारा सीमेंट का बोरी ये सब उतर रही है ना, जो माल उतरती है ना माल गाड़ी से, वो सारा कुछ मैं आपको आगे जाके दिखाता हूँ। पैदल जाऊँगा, डिस्टेंस काफ़ी ज़्यादा दूरी पे है, बट फिर भी अपन लोग जितना हो सकता है उतना आप लोगों को कवर करके दिखाएंगे। तो अभी आगे चलते हैं और फिर आपको दिखाते हैं स्टेशन पूरा मस्त तरीके से दिखाते हैं। अभी मैंने कुछ ही दिखाया ना, जो भी पैसेंजर ट्रेन आती है वो वाली प्लेटफॉर्म दिखाया ना, बट अभी ये जितना माल आती है ना, सीमेंट हो या फिर कुछ भी हो, जो भी माल आती है, जो भी खाने पीने वाला भी सामान आता है ना, गेहूँ ये सब भी आता है ना, वो भी मैं आपको अभी दिखाता हूँ। तो अभी बस यहाँ से अपन लोग आगे की ओर जाएंगे, लगभग ना बहुत ज़्यादा डिस्टेंस पे, तो फिर भी चल के आपको दिखाते हैं। कुछ लोग तो भाई इस पर बाइक से ही जाते हैं, बट अभी अपन लोग पैदल जाके कोशिश करते हैं कि पैदल ही अपन लोग कवर अप करें, बट जितना हो पाता है उतना आप लोग के लिए कवर करेंगे गाइस। क्योंकि देखो देखो कितना दूरी पे है, देखो मैं कितना जूम कर रहा हूँ ना, आप लोग सोच सकते हो फोर एक्स पे है, तो कितना डिस्टेंस है आप खुद सोच सकते हो। बाइक वाला को वहाँ से आने में इतना टाइम लग रहा है, तो अपने को पैदल जाने में उतना दूर तक कितना टाइम लगा आप लोग गेस करके बताओ। बट फिर भी आपके लिए तो भाई जान भी हाजिर है। तो अभी अपन लोग चलते हैं नीचे की ओर। भाई पैदल तो संभावना मेरे को नहीं लग रहा, इसी कारण से अपन लोग बाइक से ही जा रहे हैं। और फिर अपन लोग एक बोतल पानी भी लेके आए, क्योंकि पिछला बार ना काफ़ी ज़्यादा प्यास लग गया था अपने को, तो इस बार वो गलती ना करते हुए अपना खुद का पानी का बॉटल लेके आए विथ पानी गाइस। तो अभी चलते उधर के साइड बाइक से और फिर आप लोग को सारा कुछ दिखाते हैं मालगाड़ी का ट्रेन। सो, इधर से अपन लोग जाएंगे और फिर इधर से लेफ्ट की ओर देख रहे हो, इधर के साइड से ये देखो पटरी है मालगाड़ी का, इसको क्रॉस करना पड़ेगा अपने को। उसके बाद अपन लोग इधर की ओर जाएंगे। देख रहे हो सारा मालगाड़ी इधर ही है और फिर उधर पैसेंजर वाला ट्रेन है, देख सकते हो सारे पैसेंजर उधर, जो भी पैसेंजर आते हैं ना उधर ही के उधर के साइड ही जाते हैं। और फिर इधर मालगाड़ी दो दो है, लाइक ये सीमेंट का बोरी है, ज़्यादातर तो इधर सीमेंट ये सभी उतरती है मेरे ऐसा ख्याल से, बट हाँ मैं भी सीमेंट ही ज़्यादातर उतरती है, कॉन्क्रीट ये सब है। और इधर देखो ट्रेन, ये सब तो पूरा सारा डब्बा खाली हो चुका है, कुछ कुछ बचा हुआ ये देखो भाई, मतलब कितना सारा सामान है यार, लोग उतारते हैं कितने मेहनत से, देख रहे हो सारे लोग बहुत मेहनत करते हैं। और फिर ये सब तो अभी सील है, मैं भी ये सब का सारा सामान निकल चुका है, बट कुछ कुछ में भी बचा होगा, मेरे को उतना अंदाज़ा है नहीं। तो ये ट्रक में भी लोड हो रहा है, देख रहे हो ट्रक में भी लोड हो रहा है डायरेक्ट से, मतलब भी सीमेंट ही है भाई, मतलब इधर सिर्फ और सिर्फ सीमेंट ही लैंड करता है क्या, उतरता है। हाँ कुछ बोलो। सो भाई वो क्या बोला मेरे को पता नहीं चला, बट कुछ तो बोला। तो छोड़ो यार, बोलने वाला बहुत कुछ बोलेंगे, बट अपने को उससे फ़र्क पड़ने का नहीं है।
क्योंकि अपने को बतानी है सारा कुछ। भाई ये भी सीमेंट ही है, मेरे को लगा था ये सीमेंट नहीं है, लेकिन ये भी सीमेंट ही है। देख रहे हो आगे सीमेंट ही उतर रहा है, जितना भी उधर उतरती है ना सारा कुछ सीमेंट ही रहती है भाई। तो ये मालगाड़ी सिर्फ सीमेंट लाती है क्या यहाँ पे?
इधर वाला अलग सीमेंट है, इधर वाला अलग।
अच्छा, इधर वाला अलग सीमेंट है, इधर वाला अलग है, मतलब लो क्वालिटी वाला है क्या ये वाली सीमेंट? चैंपियन प्लस, अच्छा चैंपियन प्लस है ये कंक्रीटो, इधर के साइड ये कंक्रीटो वाली है, ये चैंपियन वाली है। तो दोनों का ब्रांड अलग अलग है, बट सीमेंट तो सीमेंट ही है भाई।
इधर अलग, हर एक हर एक।
हाँ अलग अलग है, सब अलग अलग है भाई, मतलब जितना बोगी है ना, जितना भी डब्बा है ना, सब में अलग अलग है। तो जो जो मालिक है ना वो भी सारे मालिक इधर आ ही चुके हैं। उधर के साइड देख सकते हो ज़्यादातर मालिक है, अपना अपना सीमेंट को उतरवा रहे हैं और फिर यहाँ से ट्रक के थ्रू, ट्रैक्टर के थ्रू जो भी हो वो अपना पहुँचवा लेते हैं अपना गोडाउन पे। सो फाइनली गाइस जितना हो पाया उतना आप लोग को दिखा दिए, बट इससे आगे मेरे बस की बात नहीं है। आप लोग मतलब सारा कुछ दिखाई दिए, कुछ कुछ पार्ट बच गई जो कि मैं नहीं दिखा पाया और फिर शायद मैं दिखा भी नहीं पाऊँगा। जितना हो पाया उतना मैंने कर दिया। सो, सोच रहा अब यहाँ पे वीडियो को एंड करेगा। सो I hope आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, जितना हो सके उतना वीडियो को शेयर करना गाइज। सो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए bye bye, good bye, take care, जय Shri Ram guys, bye bye. So guys ये देखो यार डेंटल कॉलेज, मैंने आगे से दिखाया था ना, पीछे के साइड से देखो कितना हैवी लग रहा है, मतलब ये रहने वाला है मे बी ऐसा ख्याल से। और इधर के साइड कॉलेज है, ये वाली दिख रहा है ना, ये वाली पूरा कॉलेज है। तो गाइस सोचो यार पूरा bihar का सबसे बड़ा डेंटल कॉलेज ना यही वाली है, पूरा bihar का मैं बोल रहा हूँ, सिर्फ nalanda जिला का नहीं, पूरा bihar का। तो सबसे बड़ा डेंटल कॉलेज यही मेरे को लग रहा है। आप लोगों को कौन सा लग रहा है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना।